नमस्कार किसान भाइयों, मैं सूर्यदेवल फिर से हाजिर हूं आपके अपने चैनल Agriculture Guruji में। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे गन्ने की एक आंख से हम बीस पौधे किस तरीके से निकाल सकते हैं या गन्ने की एक आंख से हम बीस गन्ने किस तरीके से पैदा कर सकते हैं। ऐसा कौन सा तरीका किसान भाइयों हमें अपने खेत के अंदर लगाना है जिससे कि हमारी गन्ना ज़्यादा से ज़्यादा टिलरिंग कर सके, ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी ग्रोथ कर सके और बहुत ज़्यादा अच्छा ब्यांत हमारा गन्ना निकाल सके। किसान भाइयों, इस वीडियो को यदि आप पूरा देखते हैं तो मैं आपको एक सही और अच्छी जानकारी देने की कोशिश कर पाऊंगा। वीडियो में यदि आपको कोई भी बात समझ में ना आए तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं या आप मेरे टेलीग्राम या व्हाट्सएप नंबर पर भी मुझे मैसेज कर सकते हैं। तुरंत ही आपके सारे सवालों के जवाब मैं देने की कोशिश करूंगा। किसान भाइयों, गन्ने की फसल में ज़्यादा ब्यांत लेने के लिए आपको एक बात का विशेष ध्यान देना है कि गन्ने की जितनी जड़ें फोंकी रहेंगी, यानी कि गन्ने के खेत के अंदर जितनी ज़्यादा लोच रहेगी, जितना ज़्यादा फोकापन रहेगा, जितनी ज़्यादा मिट्टी मुलायम रहेगी, उतनी ज़्यादा टिलरिंग हमारे गन्ने की फसल से हमें मिल सकती है। इसलिए किसान भाइयों, कोशिश करें कि आप अपने गन्ने की फसल के अंदर जो जिस खेत के अंदर आपने गन्ने की फसल बोई हुई है, लगाई हुई है, उस खेत को आप बहुत ज़्यादा मुलायम रखें। उस खेत के अंदर बहुत ज़्यादा अच्छी तरह से जुताई आपको अपने खेत की करनी है। तो किसानों, सबसे पहले तो आपको ये ध्यान रखना है कि खेत जो है बिल्कुल मुलायम आपका होना चाहिए। उसके बाद किसान भाई, जो उर्वरक, जो खादों की मात्रा मैं आपको बताने वाला हूं, यदि इसी मात्रा में इन खादों को, इन उर्वरकों को आप अपनी गन्ने की फसल के अंदर डालते हैं तो किसान भाइयों, मैं गारंटी के साथ आपको कह सकता हूं कि आप एक आंख से पंद्रह से लेकर बीस कल्ले बहुत आसानी के साथ निकाल सकते हैं और बहुत ही शानदार जो आपके गन्ने की टिलिंग आएगी वह निकल करके आएगी। लेकिन किसान भाई, जितने खाद जितनी मात्रा में आपको बताया जाए उतनी ही मात्रा का आपको उपयोग करें, उससे कम या ज्यादा आप बिल्कुल भी ना करें। तो किसान भाइयों, एक बात का आपको और विशेष ध्यान देना है कि आपको इन खादों को डालने के बाद अगले दिन ही अपने खेत के अंदर सिंचाई जरूर करनी है। और जो मात्रा मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं ये प्रति एकड़ के हिसाब से मैं बताऊंगा, यानी कि एक एकड़ खेत की डोज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। इसकी मात्रा को आप ऊपर नीचे ना करें, क्योंकि कुछ किसान भाई नीचे कमेंट करते हैं कि आपने ये मात्रा एकड़ के लिए बताई है, हेक्टेयर के लिए बताई है या फिर बीघा के लिए बताई है। तो मैं आपको बता दूं कि मैं अपनी हर वीडियो में जितनी भी जानकारी देता हूं वो एक एकड़ खेत के लिए ही देता हूं। अब आप सभी उर्वरकों को नोट कर लीजिए जो उर्वरक मैं आपको बताने वाला हूं, और इन उर्वरकों को डालने के बाद आपको अपने खेत की सिंचाई जरूर करनी है। तो किसान भाइयों, सबसे पहले आपको लगभग दस किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आपको सागरिका की मात्रा लेनी है। और किसान भाइयों, सागरिका का कार्य क्या है कि इसके अंदर लगभग पचास से लेकर साठ ऐसे पोषक तत्व, ऐसे सूक्ष्म पोषक तत्व डले हुए हैं जो हमारे गन्ने की फसल के लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी होते हैं, बहुत ही आवश्यक होते हैं। यदि हम सागरिका की इतनी मात्रा अपने गन्ने की फसल के अंदर डालते हैं तो बहुत ही अच्छी टिलिंग, बहुत ही शानदार टिलिंग हमारे गन्ने की फसल के अंदर से निकल करके चलती है। इसके साथ साथ किसान भाइयों, आपको अपने गन्ने की फसल के अंदर लगभग तीन से लेकर चार किलोग्राम Sulphur की मात्रा डालनी होगी। और सल्फर किसान भाइयों इसमें आप दानेदार नहीं लेनी है, आपको पाउडर फॉर्म में सल्फर को लेना है। और पाउडर फॉर्म में जो आप सल्फर लेंगे इसकी मात्रा आप तीन से लेकर चार किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आपको लेनी है। और किसान भाइयों इसके साथ आपको लगभग पचास किलोग्राम यूरिया की मात्रा भी लेनी होगी। इस तरीके से किसान भाइयों ये तीन खाद मैंने आपको बता दी। इन तीन खादों के साथ साथ आपको अपने खेत को या अपने गन्ने की फसल को कीटों से बचाने के लिए, रोगों से बचाने के लिए आपको इसके अंदर या तो आप कालिया मिक्स कर लें, कालिया जो आप इस समय स्क्रीन पर देख पा रहे हैं इस वाले कालिया को आप ले सकते हैं, या फिर यदि आपको कालिया ना मिले तो आप इसकी जगह फिप्रोनिल यानी कि रिजेंट को ले सकते हैं। और रिजेंट की मात्रा किसान भाइयों लगभग दस किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आपको लेनी है। इस तरीके से इन चारों खादों को आपको आपस में अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है और मिक्स करने के बाद अपने खेत के अंदर इसका बिखराव पौधे की जड़ों के आसपास करना है और उसके बाद अगले दिन आपको अपने खेत की सिंचाई कर देनी है। यदि आप इस तरीके से अपने खेत के अंदर इन खादों का उपयोग करते हैं और उसके बाद सिंचाई कर देते हैं तो किसानों भाई मैं सौ परसेंट गारंटी के साथ कह सकता हूं कि जो टिलरिंग, जो ब्यांत, जो ग्रोथ आपके गन्ने की होगी वह आस पड़ोस के किसान भाइयों के गन्ने की नहीं हो पाएगी। आप इस खाद को एक बार अपने खेत के अंदर उपयोग करके देख लीजिए। यदि आपके एक खेत में अच्छा रिजल्ट आपको मिलता है तो आप दूसरे खेत में इसका उपयोग कर सकते हैं। उम्मीद है मैं आपको एक सही और अच्छी जानकारी दे पाया हूं। यदि वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय किसान।